हेलो फ्रेम्स मैं सोनी आनंद और आपका हमारे चैनल आनंद बज में स्वागत है आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टिवी जगत की फेमस अभिनेत्री रिधिमा पंडित के बारे में लाइफ ओके टिवी चैनल की सिरियल बहु हमारी रजनीकान से डेब्यू कर घरगर में पहचान बनाने वाली रिधिमा पंडित एक मॉडल और टिवी होस्ट भी है बहु हमारी रजनीकान से रियल में उन्होंने सांदार एक्टिंग कर लोगों का खूब मनुरंजन किया था और सबके दिलों में एक अलगी पहचान बना ली थी तो चलिए दोस्तों हम इस वीडियो के जड़िये जानेंगे रिधिमा पंडित के लाइफ से जुड़े अभी तक की पूरी जानकारी उनकी लाइफ एस्टोरी, बॉइफरेंड, फैमिली, एजुकेशन, नेटवर्ट, टिवी सिरियल, इत्यादी रिधिमा पंडित के बाड़े में जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे, बेल इकन को प्रेस कर दे और लाइक बटन को दबा दे रिधिमा पंडित का जन्म 25 जून 1990 को मुंबई में हुआ है उनका स्कूलिंग और कॉलेज की पढ़ाई भी मुंबई से ही हुई है और उन्होंने इन्वर्सिटी ओफ मुंबई महरास्टा से सोसलोजी और इवेंट मैनेजमेंट से असनातक कर रखी है इनके फैमली की बात करें तो उनके फैमली में इनके माता पिता के अलावा एक बड़ी बहन है इनके पिता का नाम मिश्टर पंडित है और मा का नाम जैस्ट्री पंडित है इनकी मा गुजराती है और पिता एक महरास्ट्रियन है उनकी मा का देहन्त इसी साल 2021 में कुरोना से हो गई है कुरोना के 5 साल पहले से ही उनकी मा किटनी के प्रोबलम से जूज रही थी दोस्तो अब हम बात करते हैं रिधिमा पंडित के कैरियर के बारे में मुंबई जी से माया नगरी भी काते हैं और वहीं पर जनम पालन पोशन और पढ़ाई होने के करण रिधिमा पंडित का मन अभिने की तरफ गया और उन्होंने मॉडलिंग करना सुरू कर दी मॉडलिंग करते हुए उन्होंने कई छोटे मोटे कॉस्मेटिक ब्रांड के लिए एडवर्टाइजमेंट भी की और साथ साथ मॉडलिंग और छोटे मोटे टीवी कमर्चल करने के दोरान ही रिधिमा पंडित ने नादिरा बबर के एक जुट थेटर ग्रूप से भी जुरी रही और अभिने सिखती रही अभिने मॉडलिंग इत्यादी सिखने के दोरान उनका फैमली सपोर्ट काफी रहा था उनके पिता ने उन्हें काफी सपोर्ट भी किया था मॉडलिंग करने के दोरान ही उन्हें लाइफ होके की सिरियल बहु हमारी रिधिमा पंडित का रोल एक रोबोट मसीन का था इस सिरियल में कमेडी के जड़िये ही नैने समाजिक प्रशनों को उठाया जाता था और उसे हल किया जाता था रजनी रोबोट के रोल में रिधिमा पंडित ने अपने इस पहले ही सिरियल से खूब नाम कमा चुकी है इस पहले ही सिरियल में उनके अच्छे परफोर्मेंस के करण उन्हें सर्फसेट डेब्यू का जी गोल्ड अवार्ड 2016 से भी नवा जा गया था रिधिमा पंडित एक ऐसी अभिनेत्री है जो हमेशा से ऐसे सिरियल करना चाहती है जिसे समाज में कुछ अच्छा संदेश दिया जा सके जैसे उनके सिरियल बहु हमारी रजनीकान में भी जल बचाओ और भी कई समाजिक इस्यू को उठाया गया था और उसे ठीक करने के लिए बताया गया था बहु हमारी रजनीकान सीरियल के बाद रिधिमा पंडित ने साल 2017 में सोनी टीवी की ड्रामा सो The Drama Company में भी काम कर चुकी है इसके बाद रिधिमा पंडित ने कई टीवी सो और वेब सेरीज में काम किया उन्होंने वूट की वेब सेरीज के हुआ ब्रो बिग मैजिक के सो दिवाने अंजाने में कैमियो के रोल एकता कपूर की अल्ट बलाजी दोरा बनाई गे रोमांटिक वेब सेरीज हम I am because of us साल 2019 में कलर्ज टीवी के सो फियर फैक्टर खत्रों के खिलारी 9 में पार्टिसिपेट की और सेकेंड रनर-बक भी रही इसके बाद वह कलर्ज टीवी के एक और सो खत्रा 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 में भी नजर आई साल 2020 में वह जे टीवी के सो हैवान दव मॉंस्टर में अम्रिता सर्मा के रोल में नजर आ चुकी है इतना ही नहीं साल 2017 में रिधीमा पंडित स्टार प्लस की डांस रियालिटी सो डांस चैंपियंशिप को होस्ट भी कर चुकी है रिधीमा पंडित सो से भी ज्यादा बिग्यापनों में काम कर चुकी है उनके द्वरा कुछ बिग्यापन है फेरन लबली, डव सौप, हर्पिक, केंटर फ्रेस, वीट, सेटवेट, इत्यादी वीट के एड में कर्टरिना कैफ और एसियन पेंट के एड में राहूल रविर के साथ भी नजर आ चुकी है वह बॉलिवूड अभीनेता सोनू सूथ का आर्टिस्ट मैनेजर भी रह चुकी है रिधिमा पंडित के सारेडिक बनावट की बात करें तो उनकी हाइट 5,5 इंच है और उनका वजन 50 केजी है उनकी बड़ी मेजरमेंट 33, 25, 34 है उनकी आखों और बालों का रंग काला है रिधिमा पंडित के अफेर की बात करें तो उनके अफेर के चर्चे एहसान रोसन के साथ है एहसान रोसन संगित का राजेश रोसन के बेटे और रितिक रोसन के कजन है इन दोनों की मुलाकात एक common friend के जड़िये हुई थी और ऐसा माना जाता है कि वहीं से इन लोगों के प्यार की सुरुआत भी हो गई थी हलांकि रिधिमा पंडित ने अपने और इस रिस्ते के लिए कभी कोई public statement नहीं दी है रिधिमा पंडित अभी Big Boss OTT में नजर आ रही है जिसे करंजोहर होश्ट कर रहे हैं लेकिन Big Boss OTT से रिधिमा पंडित दो हफते के बाद ही eliminate हो चुकी है दोस्तों रिधिमा पंडित आपको कैसी लगती है हमें comment करके जरूर बताएं और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें